दोस्तों अगर आपको अपने Jio Payment Bank का UPI pin याद नहीं है, UPI pin आप भूल गए हैं, तो कैसे आपको उसे रिकवर करना होता है, कैसे आप उसे रीसेट करके एक न्यू UPI pin create कर सकते हैं, इसकी कंप्लीट प्रोसेस लाइव इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें अपने मोबाइल फ़ोन में माई जियो एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। फिर इसके बाद में आपके सामने फाइनेंस का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। इस फाइनेंस के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। अब ऊपर ही ऊपर आपको बेल आइकन के बगल में एक प्रोफाइल का छोटा सा गोल गोल आइकन देखने के लिए मिलेगा। इसी प्रोफाइल के आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके सामने आपका Jio Payment Bank आ जाएगा। अब देखिए UPI अकाउंट के सामने आपको एक एरो का छोटा सा आइकन देखने के लिए मिलेगा। इसी आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप एरो के आइकन पे क्लिक करेंगे तो फिर से आपके सामने देखिए Jio payment bank primary bank account के बगल में ही आपको तीन छोटे छोटे डॉट देखने के लिए मिलेंगे। इसी डॉट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप तीन डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, reset UPI pin और ChangeUpiPin. अब दो ऑप्शन हैं, दोनों ऑप्शन का क्या मतलब है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए reset UPI pin का मतलब है कि आपको UPI pin याद नहीं है, आप UPI pin भूल चुके हैं, तो आपको first option reset UPI pin को ऑप्शन को चूज करना है। और दूसरा जो ऑप्शन है जो कि है ChangeUpiPin. तो जो लोग अपने UPI pin को चेंज करना चाहते हैं उन्हें अपना पहला UPI pin याद है, अपने UPI pin को चेंज करने के लिए आपको ChangeUpiPin के ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप UPI pin भूल जाते हैं तो कैसे आप उसे वापस से रिकवर कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं। तो रीसेट करने के लिए reset UPI pin के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। अब देखिए UPI pin को रीसेट करने के लिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। पहला ऑप्शन है जो कि है डेबिट कार्ड का, यानी कि आप डेबिट कार्ड का यूज़ करके अपने UPI pin को रीसेट कर सकते हैं। और दूसरा जो ऑप्शन है जो कि है आधार कार्ड का, यानी कि आधार कार्ड से भी आप अपने UPI pin को रीसेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है जो कि है डेबिट कार्ड का, तो इस ऑप्शन को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और इसके बाद में नीचे है प्रोसीड का ऑप्शन, इस प्रोसीड के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में देखिए आपके सामने लिखा हुआ आ जाएगा please enter your personal detail to continue. तो नीचे यहाँ पे आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसे एंटर करना है। डेट ऑफ बर्थ को एंटर करने के बाद में आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा enter four digit of PAN, यानी कि आपका जो पैन कार्ड है उसके ऊपर आपको लास्ट के जो चार डिजिट नंबर होते हैं वो यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। पैन के चार लास्ट डिजिट नंबर को टाइप करने के बाद में आपको फिर से नीचे प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने एंटर डिटेल फॉर वैलिडेशन करके एक न्यू टैब देखने के लिए मिलेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे इस टैब का जो आपको स्क्रीनशॉट लेना है, आगे बहुत काम आने वाला है।
इस टैब के अंदर आपकी जो एटीएम कार्ड होता है उसके लास्ट सिक्स डिजिट नंबर देखने के लिए मिलेंगे और साथ ही एक्सपायरी डेट, मंथ, ईयर वगैरह भी देखने के लिए मिलते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहूँगा कि आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद में आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा reset UPI pin, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है last six digit of card, यानी कि अभी जो हमने स्क्रीनशॉट लिया है उस स्क्रीनशॉट के अंदर हमारा जो एटीएम कार्ड है उसका लास्ट सिक्स डिजिट हमें देखने के लिए मिलता है। उसी डिजिट नंबर को यहाँ पे हमें एंटर करना होगा। फिर इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको अपने कार्ड की जो एक्सपायरी डेट, मंथ और ईयर होता है उसे टाइप कर देना है, जो कि अभी हमने स्क्रीनशॉट लिया है उसके अंदर मेंशन किया हुआ आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Expiry date, month, year type करने के बाद में नीचे आपको ओके कर देना है। इतना करने के बाद में आपके Jio Payment Bank से लिंक मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी आया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप ओटीपी को सबमिट करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा सेट अप UPI pin. तो यहाँ पे अब आप अपने एक नए UPI पिन को क्रिएट कर सकते हैं। UPI पिन क्रिएट करने के बाद में आपको फिर से वही UPI पिन को दोबारा से क्रिएट करना होगा कंफर्म करने के लिए। और इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो UPI पिन है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। नीचे आपको देखने के लिए मिल जाएगा और Jio Payment Bank की तरफ से आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगी कि आपने एक नया UPI पिन सेटअप कर लिया है। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप भी अपने Jio Payment Bank का UPI पिन भूल जाते हैं तो किस तरह से आपको उसे रिकवर करना होता है, कैसे आपको रीसेट करना होता है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मैंने आपको लाइव करके दिखाया है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिएगा।